Hello and welcome to my YouTube channel. So आज हम पढ़ेंगे Lewis Acid and base. तो what is the Lewis acid and base, ये क्या होते हैं इसको हम आज जानेंगे इस वीडियो में। तो लेविस एक साइंटिस्ट हैं जो एसिड और बेस को क्लियरफाई करे थे कि कौन सा Lewis Acid होगा, कौन सा लेविस बेस होगा। अर्थात जो Lewis Acid और बेस का कॉन्सेप्ट है वो डिपेंड करता है आपकी लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पर। ये डिपेंड करता है आपकी, मैं बता दूं आप लोगों को कि ये जो कॉन्सेप्ट है लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, और इसो, इसको हम कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन पेयर, इलेक्ट्रॉन पेयर। तो ये Lewis Acid base जो है आपका लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पर बेस्ड है। तो Lewis Acid क्या है और लेविस बेस, बेस क्या है इसको हम लोग जानते हैं। तो इनके अनुसार Lewis Acid, Lewis Acid, तो Lewis Acid क्या है इनके अनुसार Lewis Acid वे स्पीसीज होते हैं जो कि लोन पेयर एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। जो लोन पेयर एक्सेप्टर होते हैं वे Lewis Acid कहलाते हैं। ओके, एंड लेविस बेस कौन स्पीसीज कहलाते हैं? तो इनके अनुसार लेविस बेस वे स्पीसीज कहलाते हैं जो lone pair of electron, lone pair of electron donate करते हैं या डोनर होते हैं, ठीक है, डोनर होते हैं, वे लेविस बेस कहलाते हैं। फॉर एग्जांपल देखिए यहाँ द कॉमनली एग्जांपल है, बहुत ही famous example, N H three, इधर एच एच और इधर एच, और नाइट्रोजन पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, और बी एफ थ्री, ये fluorine, fluorine and here fluorine, तो देखिए इसमें नाइट्रोजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को ये डोनेट कर सकता है, ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकता है, किसी स्पीसीज को दे सकता है। तो किसको देगा, जो जिसके पास इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी होगी, ठीक है। तो किसके पास है, बोरान के पास। बोरान के पास पी ऑर्बिटल खाली है, पी ऑर्बिटल खाली है तो ये जो है इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन का लोन पेयर बोरान के पी ऑर्बिटल को फिल करेगा, अर्थात ये आपका लेविस बेस कहलाएगा, लेविस बेस कहलाएगा और ये आपका Lewis Acid कहलाएगा, ठीक है। ये आपका एसिड जो है एक्सेप्टर हो जाएगा, बेस जो है डोनर हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये फॉर्मेशन करेगा आपका कोऑर्डिनेशन बॉन्ड का। इस प्रकार से एन एच थ्री इधर बॉन्ड का बी एफ थ्री इस प्रकार से बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा। ये पहला। दूसरा एग्जांपल आपको बता दूँ तो दूसरा एग्जांपल आपको P H three, P H three तो फास्फोरस के पास वन लोन पेयर होता है with the lone pair and H plus ये प्रोटॉन है, प्रोटॉन है, इस पे इसके पास जो है ऑर्बिटल खाली है, ये लोन पेयर इसको दे देगा, ये डोनर, ये डोनर की तरह काम करेगा, अर्थात देगा तो ये लेविस बेस हो जाएगा, ये Lewis Acid हो जाएगा, ठीक है, ये Lewis Acid हो जाएगा, एक्सेप्टर है इसलिए। तो ये आपका पी एच थ्री ये हाइड्रोजन इस कोऑर्डिनेट बॉन्ड के थ्रू इधर से जुड़ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको ये और बता दूँ Lewis Acid की कैरेक्टर जिसको कह सकते हैं हम लोग, तो इसके डिस्कस कर सकते हैं हम लोग कि Lewis Acid क्या है, ठीक है। तो चलो देखते हैं Lewis Acid क्या है, ये इसके प्रॉपर्टी समझ सकते हैं या, ठीक है। तो Lewis Acid क्या क्या है, उसको कैसे पहचाने हम लोग। Lewis acid, which species has Lewis acid, तो Lewis Acid क्या है इसको पहचानने का मैं आप लोगों को तरीका बता दूँ, या प्रॉपर्टीज भी बोल सकते हैं इसको, ठीक है। तो पहला है central atom, central atom has incomplete, incomplete, central atom has incomplete octet, octet, ठीक है। तो पहले प्रॉपर्टी ये है central atom has incomplete octet. तो इनकम्प्लीट ऑक्टेट किसका किसका है, देखो बी एफ थ्री, अर्थात डेफिशिएंट होते हैं, इनकम्प्लीट ऑक्टेट डेफिशिएंट एटम होते हैं, ठीक है। तो बोरान के पास पी ऑर्बिटल खाली है तो ये डेफिशिएंट हो गया ना, इनकम्प्लीट ऑक्टेट है ना, ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। उसी प्रकार से बी सी एल थ्री या एग्जाम्पल हो सकता, उसी प्रकार से A L C L three, इसका भी ऑक्टेट इनकम्प्लीट है।
उसके बाद M G C L two इसका भी, और ये आपका example B E C L two linear compound है, और इसका भी ऑक्टेट इनकम्प्लीट है। और ये लास्ट बता दूँ L I C L lithium chloride, इसका भी ऑर्बिटल इनकम्प्लीट है। सो, हम लोग इसके, इसको कह सकते हैं लेविस एसिड है, ये सारे लेविस एसिड कहलाते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं आपको दूसरा प्रॉपर्टीज़ बता सकता हूँ। तो सेंट्रल एटम, ठीक है, central atom has empty, empty d orbital, ठीक है, ऑर्बिटल। तो सेंट्रल एटम के पास एम्प्टी डी ऑर्बिटल होगा। किस प्रकार से देखो, सी आई एक्स फोर, ये C I C L four हो सकता है, कोई भी हैलोजन ग्रुप, ठीक है। तो अगर मैं देखूँ इसको सिलिकॉन, तो सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, फोर्टीन। तो फोर्टीन को हम लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करें तो one H two, two H two and two P six और थ्री एस टू और थ्री पी, थ्री पी में टू जाएगा और उसके बाद ये थ्री डी ज़ीरो हो जाएगा। देखिए तो यहाँ पर थ्री डी ऑर्बिटल जो है आपका ज़ीरो है, अर्थात यहाँ पर कोई भी, अर्थात ये डेफिशिएंट होता है, डी ऑर्बिटल खाली है, ठीक है, एम्प्टी है। तो ये central atom has a empty d orbital, ये आपका पहचान करा सकता है आपकी लेविस एसिड का। ये है आपका लेविस एसिड, उसमें हम लोग एग्जाम्पल देख सकते हैं S I C L four को, एग्जाम्पल देखो S I C L four को, और मैं बता दूँ ये जो है इसको टू सी एल के साथ रिएक्शन करेगा, है ना, और ये silicon C L six two minus का फॉर्मेशन करता है, जो कि इसका ये लेविस एसिड और बेस के ये इसका काम करता है, ठीक है। उसी प्रकार से इसका एग्जांपल मैं आपको बता दूँ, एस एफ फोर और पी सी एल फाइव और एक सल्फर डाइऑक्साइड और एक ठो एस ओ थ्री, ये सभी आपकी लेविस एसिड कहलाते हैं, ठीक है। और लेविस बेस का प्रॉपर्टीज आपको बता देता हूँ इन लास्ट में। तो Lewis Acid क्या है, लेविस सॉरी लेविस बेस है ना, Lewis Acid तो हम लोग बता चुके हैं। तो लेविस बेस बताना है आप लोगों को, तो लेविस कौन से स्पीसीज होते हैं देख लीजिए, एक, एक बार देखिए। ये पहला स्पीसीज मैं बताता हूँ, प्रॉपर्टीज है पहला, जिसमें नेगेटिव आयंस होते हैं। सबसे पहले नेगेटिव आयंस होते हैं, ठीक है। नेगेटिव आयंस, तो नेगेटिव आयंस कौन कौन से हैं? देखिए जो भी जितना भी है, सी एन माइनस है, सी एल माइनस है, ओ एच माइनस है, आ, आपका ओ एच के बाद C O two two minus है, और H S O four two minus है, और क्या बताऊं आपको बी आर माइनस है, और ये आयोडीन माइनस है, ठीक है। ये जितने भी सारे स्पीसीज हैं आपके लेविस बेस कहलाते हैं। लेविस बेस क्यों कहलाते हैं? देखिए जो नेगेटिव आयन है वो इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं, इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं, अर्थात ये इलेक्ट्रॉन आसानी से डोनेट कर सकते हैं, डोनेट कर सकते हैं, तो ये इसकी पुष्टि करता है। लेविस बेस डोन, डोनर होते हैं, ठीक है। लेविस बेस जो है इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर होते हैं। और एक और प्रॉपर्टीज आप लोगों को बता दूं, neutral species have a lone pair, ठीक है। Neutral species have a lone pair, neutral species, species have lone pair, lone pair, ठीक है। मेरी अक्षर में माइंड मत करना, क्या है कि मेरी अक्षर जो है थोड़ी अच्छी नहीं बनती और जो लिखता हूँ वो समझो, ये अच्छी बात है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप लोग, आ, मेरा जो न्यूट्रल स्पेसीज जो है having lone pair, neutral species कौन से कौन से हैं? देखिए N H three, N H three neutral species है having lone pair, lone pair इसमें प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो ये आपका लेविस बेस की तरह कार्य करेगा, ठीक है। उसी प्रकार से आपको बता दूं H two O, H two O, H two O में ऑक्सीजन के पास लोन पेयर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। ठीक उसी प्रकार से ये आपका सी एच थ्री ओ और ये सी एच थ्री, ये एग्जांपल है, ऑक्सीजन के पास ये लोन पेयर है प्रेजेंट है, तो ये भी लेविस बेस की तरह रिएक्ट करेगा। ठीक उसी प्रकार से आपको एक और बता दूं आर एन एच टू, तो नाइट्रोजन के पास lone pair of electron present होते हैं, तो ये भी आपका लेविस बेस की तरह कार्य करेगा। सो आशा करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी, and so good practice. So thank you so much for watching my video.